बिसमिल्लाइब रहीमस, सलाम अलेकूम आई यूटी फैमली, वेलकम टू अंदर वीडियो, I hope कि आप साथ लोग ठीक रहा होंगे, खेरो फियर्स से होंगे, तो आज हम बहुत ही साथ इंपॉर्टन टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, British citizenship के बारे में, कि उसकी सर्बन के बात कितनी दिन बात आ जाता हैंAKं इस और मिर बात करने हैं, कि आपको आपको फीक पेर्न करने होंगें, या पिर को सर्म्री में अपने किड Holz को बच्चों को भी ले जा सकते हैं इस तरह की सारी बाते हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। आपने वीडियो को लास तक डिखना है ताके कोई भी इंपौर्टन बात का मिस नहो सकffen। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आपने वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर करना और बैल आकन को प्रेस कर देना है ताके हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके बहुत से लोग परेशान होते हैं कि पता नहीं सर्मरी में क्या होगा, हमसे क्या पूछा जाएगा, क्योंसे क्वेस्टन्स पूछे जाएंगे या पिर हम वो औत तको याद करना पढ़ेगा, रिमेंबर करना पढ़ेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, आपको रिमेंबर करने की ज़ूर्द ने हैं, गुरुप की शकल में, वहां पे आपको औत तो और इंथा आपको już हैं, आपसे रिपीट कर रवाए जाता है, ना क charms आप से पूचे जाता है बलके ग्रूप की शकल में आप से प्रॉमिस दिये जाते हैं आप से स्वेर कस्में उठाई जाती हैं कि आप यहां के UK के रूल रेगुलेशन को फोलो करेंगे इनके मताबक चलेंगे कोई भी आप जो है वह मिस अंडरस्टेंडिंग या फिर करेंगे मिस जू है वह बहेव नहीं करेंगे और सारे रूल आप फोलो करेंगे जैसे कि आपको ये वीडियो में नज़र आ रहा है कि ये ब्रेटी सर्मिनी हो रही हैं फीमिल्स हैं मेल्स भी बैटे हुए हैं यहां पे वह किड्श यू हैं वह आप ले जा सकते हैं बड आप अपने सर्मनी हो रही है तो यहाँ पे इन से एलिगंस हो ए सर्टिफिकेर चब डेते हैं तो इनसे डिफरेंट तरह की पिक्स बनवाई जाती है मैकस्मिम यह एक गंटे की सर्मनी होती है और इसके बाद सबसे पहले यहाँ पे आके आपको यह बैटने शीयरश पर बैटने हैं फिर आपको जो है वकरणा करवा करे आपसे यह कहल वाय करवा जाए गार उसको रिपीट करवा है जाएगा उसके बाद जो है वन बयवान को बना म息रत को कि दो क्ःटिड्ड सिर्ट इस वे ऐसा कुछ में नहीं होता हैं जो के बहुत जार टाफ हो आप परेशान हो जाए तो जिस में इतना ही होता है और इसके बाद अगर मैं आपको यह पताते हैं आप कितने देर बाद जो हैं वह पासपोर्ट अपलाई कर सकते हैं तो आप टैन वीक के बाद जो हैं ब्रिटिस पासपोर्ट बांड कर सकते हैं और एक दो वीक में आपका पासपोर्ड आ जाता हैं तो इस तरह यह सरमनी होती हैं सबसे पहले जो जो इस छो होता है यानि कि जब आप इस प्रोसेस की तरफ आया ले की तरफ आते हैं तो सबसे पहले आपको A1 या B1 का टेस्ट देना पढ़ता है उसके बाद आपको life in the UK test pass करना परता है then आपकी यह ब्रीटिस सर्मनी होती है फिर आपको फौथ नमर पे जो है आपको ब्रीटिस जो पासपोर्ट है वो अपलाए करना होता है बाकी ब्रीटिस सिटिजन शिप सर्मनी कैसे आपने बुक करनी है तो वो उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिपिशन मे जाके तो आपने वहां से ब्रीटिस सर्मनी जो है अपनी बुक कर लेनी है और फिर वहां पे टाइम पे पहुंचना है लेट बिल्कुल भी नहीं होना जितनी आपके टाइम है उससे 15-20 मिनट पहले आपने चले जाना है और वहां पे वेटिंग करनी है और जब आपको वो बुलाएंगे तो वहां पे आपने चले जाना है अमीद है कि आपको ये वीडियो बहुत ही एल्फुल रही होगी तो आपने क्या करने इस चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हर आने वाली वीडियो जे आप तक पूं सब्सक्राइब कर देना ठाकि तो आप प्रेस कर देना वीडियो जेखन प्रेस कर देना वीडियो बहुत है इंस कर देना वीडियो झाल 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 झाल